सब्सक्राइब करें गुरुजी वर्ल्ड और वैल आइकन को प्रिस्ट करें सबसे पहले सेलेक्षिन के लिए जैहिन सातियों आप सभी कास्वागत करता हूँ आप सभी के अपने चैनल गुरुजी वर्लड में सातियों आज की इस वीडियो में पूरे विहार शिक्षक भर्थी कि परिक्षा को क Bür किया जाएगा और 50 ऐसे प्रिष्ण सातियों में आपको करवाने वाला हूँ जो आप लोग विहार शिक्षक भर्थी कि परिक्षा में गारिंटी के साथ 100% देखेंगे देखेंगे तो क्लास आपके याँ पर सातियों शुरू हो चुकी है पहला पुछनाप की स्क्रीन पर आ चुका है आपसे पूछा जा रहा है कि भारती राश्टी कॉंग्रेस के पहले अधिवेशन की अधिश्टा किस ने की थी तो डबलू सी बनरजी ने की थी आपको धियान कौन थे याँ जो लाहोर में कॉंग्रेस का अधिवेशन हुआ था यहां पर इसकी अधिश्टा सातियों किस के द्वारा की गई थी तो पंडी जवहला लहरू के द्वारा की गई थी यह आपको धियान रखना है आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नमबर एक के साथ उसके ब गाया गया कौन से अधिवेशन में गाया गया तो आपको ध्यान रखना है कि कलकता अधिवेशन की बात करे तो 1911 में जो कॉलकाता अधिवेशन हुआ था इसमें पहली बार राश्टेगान गाया गया जिनका आंसर यहां पर है आप्शन नमबर एक साथ तो बिलकुल करेक् किे सातियों भारत के राजनेतिक प्रियासों का लक्ष सुयराश था दादा औरोजी ने इस लक्ष की घुशना कब की TIGH भी तो इस्लक्ष की घुशना सातियों 1857 के विद्रों का किया गया है या आपको ध्यान रखना है आंसर आपका जाएगा वो अप्शन नमबर C के साथ जाएगा उसके बाद देखिए नेक्स नमबर का कोजिशन आपके स्क्रेंट पर है कि 1857 इस वी के विद्रों में किसने भाग नहीं लिया था तो साथियों किसने तो मालूम होना चाहिए कि रानी लक्ष्मी बाई ने लिया था नाना साहिब ने लिया था तात्या टोपे ने लिया था लेकिन भागा सिंग ने नहीं लिया था तो यही इस कोशन का बिलकुल करेक्ट आंसर है चलिए अंग्रेजों से लड़ते हुए रानी लक्ष्मी बाई सातियों कब शहीद हुई थी आपसे पूछा जा रहा है तो कब शहीद हुई थी बदाने की कोशिश कीजिए आपको देहान रखने अठारा सो अठावन में ये शहीद हुई थी इसलिए आंसर आपका जाएगा आप्शन नमबर भी के साथ नेक्स नमबर का प्रशन आपके स्केरीन पर बताईए क्या पूछा जा रहे सातियों आपसे के मौपला विद्रो किन वर्षों के बीच हुआ था बताए भाई किया गया था तो जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नमबर भी के साथ तो बिल्कूल करेक्ट है चली उसके बाद देखिए अगले नमबर का प्रशन है कि 1856 में भारत में हुए संथाल विद्रों का नेतरत किसके द्वारा किया गया था बताए भाई तो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों सिद्धु और कान्धु इन दोनों के नाम आपको ध्यान रखना है साथियों यह दो आदी वासी लोग थे तो इन दो आदी वासीयों के नेतरत में 1855 में साथियों आपको ध्यान रखना है संताल विद्रों का नेतरत कि इस कोशन का साथियों राइट आंसर होगा भारत पे सुएदेशी आंदोन के शुरुआत किस दौरान हुई थी या आपसे पूछा जा रहे तो बंगाल भंग यानिके बंग भंग विरोधी आंदोन के दौरान हुई थी या आपको ध्यान रखना है इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा तो ऑप्शन नमबर B के साथ जाएगा अगर आपसे पूचा जाए कि सुएदेशी आंदोन साती कब शुरू किया गया तो 1905 में शुरू किया गया उसके बाद देखीए नेक्स नमबर का कॉशन आपकी स्क्रीन पर है आपसे पूछा जा रहे सात्यों कि लौड करजन द्वारा बंगाल विबायजन के निरने का वास्तवी कारण किसे माना जाता है तो सात्यों की से माना जाता है बंगाली लोग अंग्रेजी पोशाक और भोचन का विरोध कर रहे थे तो नहीं सभी सुद्रता सेनारी बंगाल से थे थे तो नहीं अंग्रेजी की फूट डालो और राज करो निती ये या बंगाल एक शिक्षा के इंदर के रूप में उभरा था तो आंसर की अगर बात करते हैं तो आंसर आपका जाएगा आप्शन नमबर सी के साथ यानि के लोड करजन के दोवारा बंगाल विभाजन के नड़ने का जो वजह थी जो कारण था वो अंग्रेजी की फूट डालो और राज करो की निती थी किस सथान को नर्सरी आ व्फ डबंगाल आर्मी किसे कहा जाता है वजह जाता है उसके बाद देखी इन में से कौनसा आंदोनलल वाल बाल पाल दौरा शुरू किया गया था तो सुएदेशी अंदोनन आप लोग ध्यान रखेंगे इसको साथियों लाल बाल पाल के दोरा शुरू किया गया था जिनका आंसर यहां पर D है तो बिल्कुल गरेक्ट है चलिए उसके बाद देखिये साथियों कि बंगाल का पहला विभाजन जो था वो किस वर्ष हुआ था बताई भई बंगाल का पहला विभाजन जो हुआ था वो 1905 इस्वी में हुआ था यह आपको ध्यान रखना है इसलिए आंसर आपका जाएगा आप्शन अम्बर D के साथ महत्मा गांधी जी के दोरा नमक सत्यागरे कब शुरू किया गया था तो महत्मा गांधी जी के दोरा नमक सत्यागरे साथियों कब शुरू किया गया था तो 1930 में शुरू किया गया था यह आप लोग ध्यान रखेंगे उसके बार देखिए सात्यों बिहार का राज़ फूल क्या है आपसे पूछा जा रहा है तो बिहार का सात्यों राज़ फूल कौन सा है तो गेंदा है आंसर आपका जाएगा आप्शन नमबर ए के साथ नमलिकित मेंसे कौन विहार का राज़ पक्षी है बताए भाई देए विहार का राज़ पक्षी आपके बारे में सात्य या पर पूछा जा रहा है तो अगर बात करें कौन सा है तो गउरिया है या आप लोग ध्यान रखेंगे इसलिए आंसर यहाँ पर जिनका भी है option number C के साथ तो बिलकुल correct है विहार की निम्लिकित में से कौन सी भाषा तिरहुत लिपी का प्रयोग करती है तो कौन सी भाषा साथियों तिरहुत लिपी का प्रयोग करती है मैथली भाषा तिरहुत लिपी का प्रयोग करती है बाद देखिए कि नाट शास्त्र पुस्तक के शास्त्र नित्त पर किसके द्वारा लिखी गई थी क्या पूछा जा रहा है नाट शास्त्र पुस्तक भारत के शास्त्र नित्त पर किसके द्वारा लिखी गई थी तो भरत मुनी के द्वारा लिखी गई थी ये आपको ध्यान इसलिए आंसर आपका option number C के साथ जाएगा उसके बाद देखिए पाल राजविश का पहला राजा कौन था ये आप से पूचा जा रहा है तो पाल राजविश का साथियों पहला राजा कौन था इसका नाम क्या था गोपाल इसका नाम था इसलिए जिनका भी आंसर यहां पर है option number A के साथ तो बिल्कुल correct है उसके बाद देखिए सातियो next number का question है कि विंध्या शक्ती किस वंश के संस्थापक थे वाकाटक, काक्तिया, पांडव या सातियों चोल वंश के संस्थापक थे तेहरमे शिलालेक में, चौथे शिलालेक में, पहले शिलालेक में या सातियों, दसमे शिलालेक में बताईए तो यहां पर सातियों answer के अगर बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है तेहरमे शिलालेक इस परशन का बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है यानि कि आशोक के तेहरमे शलालेक में कलिंग युद में आशोक की विजय का उलेक किया गया है ये आपको ध्यान रखना है उसके बाद देखिए अगले नंबर का पुद्र का पुद्र मौर समराज के सिंगहासन पर बैठने वाला दूसरा शाह सकता क्या होगा साते इस बिल्कुल सही उत्तर बताने की कोशिश कीजे तो आपको ध्यान ये रखना है कि चंद्रगुप्त का पुद्र बिंदुसार मौर समराज के सिंगहासन पर बैठने वाला दूसरा शाह सकता तो जिनका भी आंसर यहां पर है आप्शन नंबर डी तो बिल्कुल करेक्ट है उस क्या सातियों इस कोशिशन का आपका राइट आंसर हो सकता है पंजाब आपके इस प्रशन का बिल्कुल सही चवाब हो जाता है और जिनका आंसर यहां पर है आप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है चलिए उसके बाद देखिए कि विशिष्टा द्रैध कोशन है कि गोल कुणडा किला कि अगर बात करें तो एक किस साथियों राजवश के दोरान बनाया गया था बताई वाई चलिए तो गोल कुणडा किले कि अगर बात करें साथियों इस कोशिशन का राइट आंसर आपका क्या हो सकता है बताने की कोशिश कीजिए बताई तो आंसर के अगर बात करें तो कुतुब शाही राजवंश इस प्रश्ण का बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है तो जिनका भी आंसर है आप्शन अमर बी तो बिल्कुल करेक्ट है साथियों अगर बात करते हैं न यहां पर हम लोग विध्धानों के बारे में तो कई सारे विध्धानों में आपस में बहुत सारे साथियों मतबेद हैं तो कुतुब शाही राजवंश भी कुछ लोग मानते हैं कुछ किसी और को मानते हैं लेकिन जो परिक्षा में परिशन आप से पूछा गया था और आंसर के मताबिक साथियों इसका राइट आंसर जो होगा वो कुतुब शाही राजवंश के साथ जाएगा उसके बाद देखिए नेक्स नमबर का प्रिशना आपके स्क्रेन पर है कि उस इंजीनियर का नाम बताए जो हमपी के खंडहरों को दुनिया के समक्ष लाया था बताए भाई उस इंजीनियर का नाम साथियों किया था तो करनल कॉलिन मेकेंजी उस इंजीनियर का नाम था यह आपको ध्यान रखना है जो हमपी के खंडहरों को दुनिया के समक्ष लाया था तो जिनका आंसर यहां पर है आपशन नमबर A के साथ तो बिलकुल करेक्ट है उसके बाद देखिए साथियों के बंगाल का पहला अंग्रेजी कारखाना 1651 में किस नदी के तड़ पर साथियों इस्थापित किया गया था तो हुगली नदी के तड़ पर स्थापित किया गया था यह आपको ध्यान रखना है आंसर आपका जाएगा आप्शन नमबर C के साथ उसके बाद देखिए कि भारत के लिए समुदरी मारकी कोच किस ने की थी बताने की कोशिश कीजे राइट आंसर क्या होगा तो आप सभी का उत्तर जो जाना चाहिए वो अप्शन नमबर A के साथ जाना चाहिए यानि के भारत के समुदरी मारकी कोच किस ने की थी तो वासकोड़ गामा ने की थी उसके बाद देखिए इन में से कौन सा खुच करता भारत आने वाला आना चाहता था कि तो इसके बजाए अमरिका के तड़ पर पहुच गया यानि के आना चाहता था भारत लेकिन अमरिका के तड़ पर पहुच गया तो किस की साथियों बात चल रही है कि स्टोफर कोलंबस की बात चल रही है इसलिए आनसर यहां पर जिनका है आप्शन नंबर सी तो बिलकुल करेक्ट है उसके बाद देखिए एस्ट इंडिया कमपनी ने भारत के किस शहर में अपना पहला व्यापारिक के अंदर इस्थापित किया था बताई बाई चलिए तो इस कोशन का साथियो राइट आंसर आपका जो होगा वो सूरत के साथ जाएगा और जिनका आंसर यहां पर आप्शन नंबर डी है तो बिलकुल करेक्ट है भारती राष्टी कॉंग्रेस के पहले यूरोपी अध्याश कौन थे बताने की कोशिश कीजिए कि इस कोशन का आपका राइट आंसर क्या होगा तो आपको ध्यान रखना है पहले यूरोपी अध्याश अगर आपसे पूछा जाए तो जोर्ज यूले का नाम आपको आप से थे महराश्ट से और बंगाल से थे जो करम है ना वही करम चलेगा साथियों जैसे यहाँ पर करम है वैसे यहाँ पर करम चलेगा उसके बाद देखिए कॉंग्रेस पार्टी ने 26 जनवरी 1930 को किसके तोर पर मनाया था गरतंतर दिवस स्वतंतरता दिवस भारत दिवस य तोर पर साथियों मनाया था इसलिए आंसर आपकर जो जाएगा वह ऑप्शन नमबर बी के साथ जाएगा चलिए उसके बाद देखिए आगले नमबर का पुर्षन है कि किसी भी विद्यक को धन विद्यक घोशित करने का निर्णे लेते हैं तो ये निर्णे सात्यों जैसा निर्णे किसके द्वारा लिया जाता है तो लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा लिया जाता है ये आपको ध्यान रखने आंसर आपका जाएगा उप्शन नमबर डी के साथ उसके बाद देखिए के भारत के वित्य मंतरी द्वारा केंद्री ये बजट में प्रस्तुत किया जाता है। पर है option number B के साथ तो बिल्कुल correct है उसके बाद देखिए सातियों कि अखिल भारतिये सेवाओं के निर्मान के लिए कौन उत्तरदाई होता है तो राजसभा उत्तरदाई होती है यह आप लोग ध्यान रखेंगे आंसर आपका जो जाएगा वो option number A के साथ जाएगा और जिनका आंसर यहाँ पर A है तो बिल्कुल correct है अब उसके बाद देखिए कि हिंदी को भारत की राजबाशा घुशित कराने के लिए किस स्वत्मता सेनानी को याद किया जाता है तो किस को याद किया जाता है सातियों पुर्शोतन अव्दास टेंडन को याद किया जाता है यह आप आपको ध्यान रखना है आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ तो आप्शन अमबर A के साथ चलिए उसके बाद देखिए सौर मंडल का हेलियो सेंट्रिक मॉडल सबसे पहले किस के दोरा प्रसुत किया गया था तो किस के दोरा सातियों प्रसुत किया गया था तो निकोलस कॉप पर निकस के दोरा परसुत किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, आंसर आपका जाएगा, तो option number D के साथ जाएगा, उसके बाद देखिए, हमारा सौर मंडल किस गैलेक्सी का एक हिस्टा है, बताई बहिए, जो सौर मंडल है ना साथिओं, ये किस गैलेक्सी का एक हिस्स है तो आकाश गंगा का हिस्सा है या आपको ध्यान रखना है और जिनका आंसर यहां पर option number C है तो बिल्कुल correct है एंड्रो मेंडा सातियों क्या है या आप से पूछा जा रहा है तो एंड्रो मेंडा सातियों यह क्या है यह milky वेखी पड़ोसी आकाश गंगा है क्या है मिल्की वे की सातियों पड़ोसी आकाश गंगा है या आपको ध्यान रखना है आंसर आपका जाएगा option number A के साथ चलिए भई अब उसके बाद देखिए निमिकित में से कौन सी आकाश गंगा मिल्की वे के सबसे करीब है तो कौन सी आकाश गंगा मिल्की वे के सबसे करीब है तो एंड्रोमेडा गैलक्सी है या आप लोग ध्यान रखेंगे इसलिए आंसर आपका जिस option के साथ जाएगा तो option number C के साथ भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी डिग वोई ये कहाँ परिस्तित है मतुरा में असम में कलोल में या सातियू में गाले में बताईए तो कहाँ परिस्तित है आपको ध्यान रखना है ये असम में इस्तित है इसलिए जिनका भी आंसर यहाँ पर है option number B के साथ तो बि इंद्रा गांदी एलाइफ इन नेचर पुस्तक के लेखक कौन है ये आप से पूछा जा रहा है तो इंद्रा गांदी एलाइफ इन नेचर पुस्तक के लेखक जैराम डर्मेश है क्या आपका राइट आंसर होगा सही जवाब आपका जो होगा option number C के साथ जाएगा कवीता स अंगरहे की रशना किये गई ठीक है और जिनका भी आंसर यहाँ पर A है तो बिल्कुल करेक्ट है अंतर आश्टी मुद्रा कोश साथियों कब बनाया गया ये आप से पूछा जा रहा है तो बताने की कोशिश कीजिए तो 1945 में साथियों ये बनाया गया इसलिए आंसर आपक की फुल फॉर्म हो जाएगी हिंदी में कहेंगे आर्तिक सयोग और विकास संगिठन ये इसके हिंदी में कहेंगे इसके मुख्याले की बात करें तो फरांस की राजधानी पैरिस में इसका मुख्याले इस्थित है तो इस परिकार जिन लोगों का भी आंसर यहाँ पर है परिक्षा के लिए सातियों ये रामबाड इलाज होगा एक रामबाड क्लास होगी इसमें जतने भी कोशन्स आपको करवाए गए वो सभी के सभी सातियों बिहार परिक्षाव में पूछे जाते हैं तो इसलिए जातों ये 50 कोशन्स का एक मौक टेस्ट आपको अपलब्द क लिए